हलो फ्रेंट्स वेल्कम बेक टू मैं जेनल मैं हूँ सोपना तो आज है दिवाली तो आप सबको मेरे तरब से हपी दिवाली तो आप सुभा के दस बच क्या है और मेरा मणिंग का सारा काम खतम करके वे आई हूँ यहां लांच बनाने के लिए क्यूंकि आज बहुत सारा काम है मुझे इसलिए मैं जल्दी जल्दी से पेले लांच बना लूँगी उसके बाद मैं दिवाली की सारी तेयारिया करूँगी तो यहां में दाल और चावल को चड़ा दिया है दाल मेरा अलड़ी बैल हो गया है अब मैं करी बनाऊंगी तो करी बनाने के लिए मैं कड़ाई में यहां पानी डाल रही हूँ तो पानी को बाइल होने के लिए मैं कुस्ते छोड़ दूँगी उसके बाद मैं पानी में सारी वेजिटेबुल्स को डाल दूँगी तो आज मैं बिना प्याज और लहसुन के करी बनाऊंगी तो सारी वेजिटेबुल्स को आड़ करने के बाद मैं अब इसमें डाल रही हूँ हल्दी और ये नमक तो आज मैं जो भी कड़ी बना रही हूँ इसे मैं पहले से ही आप सब के साथ सेयार कर दिया ही इसलिए मैं आज सेयार नहीं कर रही हूँ सिर्फ दिखा रही हूँ तो सारी वेजिटेबुल्स बॉयल हो गया है अब मैं इसे तड़का लगा दूँगी तो मेरा लांच बन गया है अब मैं दिवाली की सारी तयारियां करूंगी तो यह देखिए करी मेरा बिल्कुल रेडियो हो गया है खाने के लिए और यह देखिए कितना टेस्टी लग रहा है तो यहां में आम पत्ते की बना हुआ तोरन लगा रही हूँ क्यूंकि कोई भी त्वार हो यह तोरन लगाने से घर में पजटिविटी आता है तो आज मेरा बेटा वीडियो सुट कर रहा है तो कैमेरा को थोड़ा सा हिला रहा है तो यह देखिए एक इस तरह से हिल रहा है और इसे इगनल किजिएगा तो वहां पर त्वरन लगाने के बाद में यहां भी एक त्वरन बना रही हूँ तो यहां में कुछ फूल को पानी में डाल कर रखूंगी मुझे बहुत अच्छा लगता है घर में इसी तरह से रियल फ्रेस फूल को सजा कर रखने से मैं हमेजा इस तरह से रखती हूँ मेरे प्याकट में बहुत सारे गुलब की फूल खिलते हैं तो मैं हमेजा उसे लाकर इस तरह से पानी में डाल कर रखती हूँ और उसे एक अच्छा खुस्पू निकलता है, तो बहुत अच्छा लगता है, माइंड फ्रेस लगता है विल्कूल, तो मैं हमेशा इस तरह से पानी में डाल कर रखती हूं तो ये दिखिए, ये कितना सुन्दर दिख रहा है, तो अब मैं यहाँ बना रही हूं रंगोली, क्योंकि अभी बहुत टाइम हो गया है, जल्दी जल्दी में मैं बना लेती हूं इसे थोड़ा टाइम दे कर करूं तो बहुत अच्छा बनता है, पर मैं आज जल्दी जल्दी बना लेती हूं, क्योंकि मैं अकेली हूं, सारे घर के काम करना पड़ता है, तो दिवाली की सारी तेयारिया मुझे ही करना पड़ता है, तो मैं इसलिए जल्दी जल्दी से बना दू करूंगी और मेरा बहुत सारा काम भी बाकी है मैं उसे भी खतम करूंगी और अभी आप्टर नुन का टाइम हो गया है तो मैं जल्दी से खतम करूंगी और में बाकी काम करूंगी तो चलिए मैं आपको पूरी रंगोली रात को ही दिखाऊंगी दिया लगते टाइम तो अब मैं आई हूँ मेरे किचिन में दिवाली है तो मीठा तो बनता है तो अभी मैं बना रही हूँ पिठा जिसको हम ओडिसा में काकेरा पिठा कहते हैं यह हमारी यहां का एक ट्राडिशनल रेसिपी है कोई भी तिवार हो यह पिठा हम जरूर बनाते हैं तो आज मैं बही पिठा बना रही हूँ तो आज मैं बना रही हूँ टू मैं इसे पहले से ही बना कर रख दिया था अब मैं सीफी से फ्राय कर रहे हूं तो मैं इसे फटा फट खतम कर देती हूँ और अभी साम होने को आई है तो मैं फ्रेस होने के लिए भी जाओंगी तो चलिए मैं इसे जल्दे जल्दे खतम कर लेती हूँ तो ये देखिए सारी तेयरिया मेरी खतम हो गई है अब मैं जाओंगी फ्रेस होने के लिए और फ्रेस होने के बाद मैं दिया लगाओंगी तो अब इबनिंग का साड़े 6 बज गया है और मैं यहाँ दिया लगा रही हूँ तो ये है मेरे कम्प्लेटली रंगोली आप सब को ये रंगोली कैसा लगा मुझे कमेट करके चारोर बताएगा ऩले है कम्पलाप्ले लेगा जातर बताएगं दो ये एम उे खरती मैं भादे लेगे रहाँ एम pregnancy के अर किपूएप मान लेगाँ पहता ये मूदा ूज वे रहाँ आव हौः लेगा ये लेगा वेगा ना है के तर रेग lilमत भावाया gluc रहोंगी तो दिया में चारोवर लगा दूँगी घर के अंदर मैंने अलड़ी लगा दिया है और मैं जाओंगे घर के बाहर लगाने के लिए तो यहां मैं आई हूँ बाहर दिया लगाने के लिए यह देखिए लाइट्स में कितना सारा इंसेर्स बहार आज बहुत सारे पतंग उड़ रहे हैं क्यूंकि लाइट के वज़े से यह सब आ जाते हैं और क्यामेरे की लाइट में देखिए कितने सारे उड़ रहे हैं तो मैं चारो और दिया लगा दिया है अब मैं आप सबको मेरी घर की पुरी लूक दिखाऊंगी तो यह देखिए यह है मेरा घर का लूक बाहर से और कितना सुन्दर लग रहा है ना और यह देखिए यह मेरा बेटा है दिवाली की यह ही तो खासियत होती है चारो और उजला ही उजला और कितना सुन्दर लग रहा है चारो और लाइट से सजाया गया है बहुत अच्छा लग रहा है और यह दिखिए यह है घर का साइड का लूक और चलिए मैं आप सब को अंदर तक भी लेकर चलती हूँ कर दो कर दो दो की बहा है पिवाली है तो पटाखे तो फोड़ना ही पड़ेगा तो यह देखिए यह मेरा बेटा यहाँ पटाखा लगा रहा है और यह देखिए और यहाँ में मुझे जो लाइड अच्छे लगते हैं जो साउंड बेला पटा के मुझे इतना अच्छा नहीं लगता है मैं मेरे हजबेंड को हमें समना करती हूँ कि जो चीज में साउंड हो उसे मतलाना तो मेरे लिए बहुत सरस लाइड लाइए है करता सका हो लाइड दाया है मेरे लाइड चाह profile कर दो